नमस्कार स्वागते आपका आप देख रहे हैं मदिपरदीश 36 गर कर ये खास बुलेटन मैं हूँ आपके साथ अनाया शर्मा शुवात करेंगे बुलेटन के इस्तार से अपसे पहले रुख करेंगे स्वक्त की हैट लाइस की और शिन्वाडा में शहीद एरफोर्स जवान विकी पहाड़े पंच तत्लोर में विलिन पांस साल के बेटे ने दी मुखागनी सिये मोगन यादफ ने शहीद को सधान्स बिखिया दिख खरगोन पहुंचे कॉंचे कॉंगेस राजची नेधा राहूल गांदी राहूल गांदी निचनावी जर्सवा को किया संभोजेत इंडिया गडबर्नें की सरकार बनने का किया दावा मोबाल में बीजेबी प्रदेश अज्यक्ष ने जनता से की अपील जादा से जादा वोर्ट चुक करने की अपील विश्जद श्टर्मा ने कॉंगर्स को सादा निशाना स्ईभर में कल्लेक्चर प्रविल्स ने की अपर दाताउ से ज्यादा मठान करने के अपर अधिक से अधिक मठान कर जिले को नमबर वन बनाए जाने की कही बात बल्दामपुर में बीजेवी पतियाशी चिंतमेणी महाराज रेकिया जनसंपर्क चिंतमेणी महाराज ने मीडिया से की बाचित पधान मंते दरिंदर मोजी की की सराना चलिए इसी किसाथ आगास करेंगे बुलचंका जमो कश्मीर के पूंच में आतंकी हमले में शहीद हुए एरफूस की जवान चिंतवारा के रिवासी विखी पहाड़े का अंतिम सल्सकार चिंतवारा के पातालेश्वर मोक्षधाम में किया गया मुख्यगनी शहीद के पांच सार के बेटे हादिक ने दी इससे पहले एरफूस में उन्हें गार्ड ओफ ओनर दिया और बता दे कि सेना के हलिकॉप्चर से इसका पार्थिव शरीर नागपूर से हवाई पट्टी चिंतवारा लाया गया गाड ओफ ओनर देने के बाद विशेश वाहन से पार्थिव शरीर को परासिया जोर से उनके ग्रहद राम नोरिया करबल ले जाया गया इससे पहले चिंद्वारा में मुख्यमंत्री दॉक्षर मोहन यादफ में शहीद को शंदाज भी अर्पित के उन्होंने उनकी मा गुलारी से भी मुलाकात की तो ही मुख्यमंत्री ने कहा कि हमें अपने बहादूर जवान और सेना पर गर्भ है जिन्होंने यह कारियरा काईड़ाना खरकत की है और उन्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी अपने सजीद भी की पहाड़े की आज़र बाड़े लाई गई है अद्समें समीने गवादूर अमें गर्वन है हमारे बातूर जवान पर जिसने हैं अपने काथरूर की वलिवधी पर अपना इसका एक परद से मा की सोवा में अपना सरीधा समर्दिग किया है यह कुदी यह बात सही है के आयू इतनी नहीं थी काहड़ना हमला हुआ इसका नहीं पटने में सुक्षन है और उनको कीमत चुकाना पड़ेगी जिन बे यह पाइदान हार करती है लेकिन यह जेश हैनर वह जार साल से ऐसे बहुत दूर जवानों के सफ़सी अपनी लंबी आत्रा तरह करते आया है ऑद्य है रफ मेरी अपने हुट से नहीं पसम्धनली बी ओर पर्मात्मा से कामना करते हैं कि कुंको अपने इस्थान में चरन को छौन के शान देगी यू निए प्रवार में सौपिधी गड़ी में सोफित करता हूं और सेना पेड़ गर्व करता हूं जूँने अपनी एक लंगी उच्वल परंपरा के अंडिर्वान कैदार पर गाड़ा पानार दे करके सरकार के वह स्वाउप लूटे पर सास की जो सम्वान हो सकता हूं सम्द चिनावी जनसभा को संबोधत करने पहुंचे कॉंग्रेस के राश्च्री अनेता राहूल गांधी ने पिए नरेंद्र मूदी पर जम कर हमला बोला राहूल गांधी ने दावा किया कि देश में इंडिया गडबंदन की सरकार बनने जा रही है सरकार बनते ही देश में सभी किसानों का करजा माफ होगा किसानों की फसल उच्छे तबूल्य पर खरीदने का कारून बनाएंगे वही नरेंद्र मूदी ने उद्धोपती का करजा माफ किया था हमारी सरकार बनते ही हर गरीब महिलाओ को एक लाक रुपे देंगे ये चुनाव देश के लोगतंत्रों और आरक्षन बचाने का चुनाव है हिंदुस्तान के गरीब किसानों का हम कर्जा माफ करने जा रहे हैं और दूसरा काम पहली बार हिंदुस्तान के हितियास में कानूनी मिनमम सपोर्ट प्राइस मतलब हम कानून बनाएंगे कि इस गाम से कम किसान से माल नहीं खरीदा जा सकता है कम से कम गाम कानून बनाएंगे इससे किसानों को जबर्दस्ट फाइदा होने वाला है बाईयों बेनों आपको हम आदिवासी कहते हैं क्योंकि आप हिंदुस्तान के पहले नागरिक हो आदिवासी शब्द के अंदर अधिकार शब्द मिला हुआ है जब हम आपको आदिवासी कहते हैं तो हम यह नहीं कह रहे हैं कि आपको जमीन का जल का जंगल का अधिकार मिलना चाहिए वो आपको आदिवासी नहीं कहते हैं वो आपको वनवासी कहते हैं यह हर आदिवासी पर अपमान हैं आप वनवासी नहीं हो आप आदिवासी हो वनवासी का मतलब वो लो जो जंगल में रहते हैं बीजेपी कहते हैं आप वनवासी हो और आस्ते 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 जंगल को खतम कर रहे हैं जंगल खतम हो जाएगा तो फिर आपसे कहेंगे भईया आप कही के नहीं हो प्रदेश अध्यक्ष विश्रुदत शर्मा ने लोकसुभा के तीसरे चरण के मद्दान के लिए मद्दाताओं से जारा से जादा वोट करने की अपील की है मही बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कॉंग्रेस राहूल गांधी दिवजय सेंग और कमलनाथ पर भी जम करिशाना साथा उनका कहना है कि कॉंग्रेस पार्टी में महिलाओं का कोई सम्मान नहीं है यही वज़ो है कि उनकी प्रवक्ता राधी का खेड़ा को आठ दिन तक कर प्रतारना जेलने के बाद आखिर का पार्टी छोड़नी पड़ी उनका दोश सिर्फ इतना था कि वे आयोध्या में राम मंदिर के दर्शन के लिए गई थी जीतु पटवारी के इमर्ती देवी पर दिये गए बयान पर भी बीडी शर्वने निशाना साथा और आरोप लगाया कि कॉंगर्स पार्टी में महिलाओं के सम्मान नाम की कोई चीज नहीं है मद्दान है मद्द्रदेश के अंदर और उसके बाद तेरा तारी को चौता फेज का मद्दान होगा मैं पूरे मद्द्रदेश के सभी मद्दाता भाई और महनों से अपील करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मद्दान करें लोगों को प्रिरित करें अपने रिस्तेदार, दोस्त, परचित, पड़ोसी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मद्दान के लिए प्रेषित करते हुए क्योंकि आपका एक मत बहुत मेत्पूर्ण है और आपका एक मत विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करेगा इसलिए मैं आप सबके माध्यम से आम मद्दाता भाई और बेनों से अपील करना चाहता हूँ ज़्यादा जाकर के मद्दान करें जब बेन राद का खेड़ा कॉंग्रेस सोड़ के जा रही है तो हमारे भाई सूरज दिवारी यहां के हमारे युवा नेता है भोपाल के बरसों से हम लोग जब विद्दारती बरसत में काम करते थे वो एनेसवाई में काम करते थे तो आज उनका मन और हिर्दय परवर्तित और मैं भी अब भगवार राम के स्रद्दा और आस्था के केंदर भगवान के दर्सन भी करूंगा और भारती जिंता पार्टी के साथ मिल करके मोदीजी के नितरतु में जो संबग हो सकता है वो समाज के लिए काम करने का हमसम मिल कर देब जाबवा में कलेक्टर डेहा मीना और पुलिस कप्तान पदम विलोचन शुकलirk के मार्ग दरशन में मादान बढ़ाने के उदेश से सचेतपाती और को स्ठीकर का विमोचन किया गया इस अफसर पर कलेक्टर देहा बीना ने अपने संदेश में समी से शत प्रतिशत मद्दान की अपील की साथ ही पुलिस कप्तान पद्म विलोचन शुकल ने संदेश दिया कि मद्दान के साथ यातायात की दियमुका भी पारान करे और इस होसर पर बड़ी संक्या में महिलाओं और पुर्षों में भागीदारी की और मद्दान की शपद पिली लोकसवाद चुनाव की तीसरे चरण के लिए मंगलवार सुबह साथ बजे से मद्दान शुरू हो गया है तो वही शांदेपूर चुनाव संपन कराने को लेकर प्रशासन की तरफ से पूरी तायारी की गई है आपको बतादे कि मद्दान के लिए दुर्ग लोकसवाद सीट से बीजेपी प्रतियाशी विजए बगेल ने इस कूटी से अपनी पतनी के साथ पहले सेक्टर पास कित गडेश मंदिर गए जहां उन्होंने पूजा अर्शना की जसके बाद बीजेपी प्रतियाशी विजए बगेल मद्दान के इंद्र पहुंचकर मद्दान किया सिहोल में का लेक्चर और जिला निर्वाचन अधिकारी प्रमीर सिंग और एस्पी मयन का वस्थी ने जिले के समस्त मद्दाताओं से लोकतंजरों के महापर्व में अधिक से अधिक मद्दान कर देश के विकास में सहभागी बनने की अपील की है तो वहीं उन्होंने अपील में कहा कि सभी मद्दाता अपने मद्दान के इद्रों में पहुंचकर मतादिकार का उप्योग वश्य करें उननी जिले के मद्दाताओं से कहा कि लोकसभा निर्वाचन 2024 में अधिक से अधिक मद्दान कर जिले को नंबर वन बनाए अधिक मद्दान करें सीहोर करें नमस्कार आप सब को पता है दान सभाव में सीहोर इच्छावर और बुद्दि लोकसभा निर्वाचन होना है निर्वाचन के लिए मैं सभी मद्दाताओं को अपील करता हूँ कि सुबह साथ मज़े से लेकर श्याम को छे वल तर आउसी दूप से मद्दान के दूप सारी विवस्ता जिला पर ससने करी है आपके लिए च्छाएं की विवस्ता है शीतल पेजल की विवस्ता है और मद्दान के दिर्फ जहां पर मद्दाता बारासों से अधिक है वहाँ पर पॉलिंग पार्टी में चार की वज़ाए पांच कंट्रें डूटे लगाई है ताकि मद्दान सुगम को असानी से हो कि कल के दिन सभी लोग जो अनिवर्टर वोट करने आए और इसमार हमारा प्रयाद सुना चाहिए कि हमारा जिला सिहोर है मद्दान के महले में पूरे मध्य प्रदेश में पूरे देश में चतिसकर्ण भारतिय जन्ता पार्टी के पूरो भारतिय जन्ता युवा मोचा प्रदेश अध्यक्ष और वरतमान प्रदेश प्रवक्ता अमित साहू ने खास चर्चा की उन्होंने युवाओं को वोट देने के लिए अपेल की साथ में राइपूर लोकसभा सीट की तैयारी को भी साजा किया उन्होंने कहा जन्ता को भारतिय जन्ता पार्टी पर भरोसा है मोदी की गारंची पर भरोसा है साथ ही में अपने लगातार सोशिल बीडिया पर ट्रेंडिंग रहने के राज को भी हमारे साथ उहने साजा किया उन्होंने इस दोरान और क्या कुछ कहा आईए आपको सुनाते हैं दो फेसिस खतम हो चुके हैं और देख सकते हैं भारतिय जनता पार्टी लगातार अपनी तयारियों में जुटी हुई नजर आ रही है ऐसे भी प्रदेश की जनता है वो साथ लोग सभा सीटों में मतदान के लिए उमड कर आने वाली है ऐसे में चुनावी चर्चा के लिए हमारे साथ एक ऐसी शक्षिय जुड़ी हुई है जो कि छत्तसगर भारतिय जनता पार्टी की यूथ आईकॉन का हज़ाते हैं देखा जा सकता है कि लगातार पिछले कई वर्षों से वो पार्टी से जुड़े हुए हैं और यूवाओं में खासतोर पर उनका क्रेश जो है वो देखा जा रहा है जी हम बात करें अमित साहु जी की सीधा उनसे समवात करेंगे अमित जी देखा जा सकता है कि जब आप जनता के बीच जाते तो सबसे ज़्यादा जो यूवा वर्ग है वो आपसे काफी ज़्यादा प्रभाविद रहता है देखा जा सकता है आप भारतिय जनता यूवा मोचा के प्रदेश अद्यक्ष भी रहें और अप प्रदेश प्र रहा पे है जो पार्टी को यूथ विंग को पार्टी की विचारधारा से जुड़े इसले सरवाधिक कार्य में युवाओं के बीच करता हूँ और वो ही कार्य करता हूँ जो युवाओं को पसंद हो चाहे वो ग्लेमरस की राजनिती हो चाहे वो आंदुलन की राजनिती हो चाहे युवाओं को उनकी ही विचारधारा को होकर उनको पालिटी की विचारधारा में उनके भीतर परिवर्तन लाने की राजनिती हो यह सारी राजनिती मैं करता हूँ, इसलिए युवाओं को भी मैं बहुत पसंद आता हूँ और 36 गड़ के सरवाधिक युवा, ऐसा कोई युवा नहीं होगा, जो मुझसे चीत पर चीत होगा कहीं भी मैं 36 और किसी भी कोने में जाओं तो हर एक युवा जानता है पहचानता है और भारती जंता पार्टी का एक युवा नेते के रूप में पहचान आज मेरी 36 प्रदिस में हूँ है और कहीं ने कहीं भारती जंता पार्टी में जुड़ने के लिए कोई भी युवा अग जाता हूं तो यूँआओं के बीतर एक अलग सा क्रेस लेकर जाता हूं मैं सोशल मीडिया पर आप काफी ज़्वादा ट्रेंड पर रहते हैं हम भी रोज देखते हैं और आपके फॉलर्स भी इतने जादा है तो यह त्रेंडिंग पर बने रहने का राज गया है? याई के यूआ भी और आज के पुरुज भी सरवादीक लोग सोसल मीडिया के माध्यम से जुरे हैं और मेरे सोसल मीडिया का craze यह है कि मैं कभी एक ट्रेंड के हिसाब से ही सोसल मीडिया में चलता réuk病 है जो वरतमान की trending है जो वरतमान की कारे पद्दती है जो वरतमान में जैसे कि मेरी विचार धारा और मैं भारती जनता पार्टी के करमत कारी करता हूं तो कॉंगरेसी कभी देश हित में बात नहीं करते हैं उनको लेकर मैं अनेको मुद्दे भी सोसल मीडिया में चलाता हूं और राष्ठेत की बात मैं करता हूं हिंदुत की बात मैं करता हूं इसलिए युवा जो है सोसल मीडिया में मेरे पोस्ट को चाहे वो ट्वीटर हो चाहे आज के समय में सबसे लोग प्रिया एप्लिकेशन हैं इंस्ट्राग्राम हो फेस्बुक हो कू एप्लिकेशन हो आजकल थेड भी एक एप्लिकेशन आया है तो इन सब माद्यम से और मैं हमेशा हर सोसल मीडिया के प्लेटफॉर्म में एक्टिव रहता हूं ताकि अधिक सधिक युवाओं को जोड सकूं अपनी विचारधारा उन युवाओं के हिर्दय में प्रफुलित कर दू ताकि उनकी जो विचारधारा हो आगे चल कर वो हिंदुत को पहचाने हिंदुत को जाने हिंदुत का मान सम्मान करे और राष्ट हित में देश हित में राष्ट भक्ती से उत्परोत होकर देश हित में काम करें और भारती जंता पार्टी की विचारदारा से जुड़े और अगर किसी युवाओं के मन में हिंदूत की विचारदारा आती है तो उनके नजर में सिर्फ एक ही पार्टी नजर आती है वो भारती जंता पार्टी क्योंकि यही वो पार्टी है जो मोदी जी की पार्टी है यही वो पार्टी है जो माननी अटल बिहारी वाशपाई जी की पार्टी है और यही वो पार्टी है परम सरदे पंडित दीन देल उपाद्धा जी और श्यामा प्रशाद मुखर जी जैसे वरेक महापूर्शों की पा की भावना जागरित होती है तो निसंदे भारती जनता पार्टी से जुड़ता है और उसका माध्य मैं बनता हूँ कॉंग्रिस पार्टी की अगर बात करें तो देख सकते हैं कि वो भी अपनी तैयारियों में कही ना कही जुटी हुई नजर आ रही है पांच न्यायों की वो बात कर रहे हैं अपने घोशना पत्र में युवाओं को न्याय नारी को श्रमिकों को गरीबों को तो इन न्यायों को किस तरीके से देख रहे हैं क्या लग रहा है कि उनके घोशना पत्र पर जनता को कितना भरुसाब देखे मुझे तो हसी आती उन तमाम कांगरिसियों पर और ये किस हैसियत से अन्याय की बात करते हैं ये 36 गड़ की जनता पर अन्याय करने वाले कांगरिसी ये भारत देश की जनता पर अन्याय करने वाले कांगरिसी ये वही कांगरिसी हैं जो कहते थे कि हर सरकारी योजनाप पर अल्ब संख्यकों का पहला अधिकार है हर बहुत संख्यकों के हिर्दय को चोटिल करने वाली ये कांग्रेसी किस हैसियत से नय की बात करते हैं अगर हम बात 36 गड़ की करते हैं तो 36 गड़ की जनता ने 2018 के चुनाओं में एक भरोसा जताया था एक विस्वास जताया था और 36 गड़ के इतिहास में तीन चौथाई से भी अधिका बहुमत अगर किसी पार्टी को दिया था वो कॉंग्रेस पार्टी को दिया था 71 विधायक थे उनके 2018 के विधान सभाचुनाओं में मगर वो 71 विधायक उनके से मंत्री और उनके एक सरदार थे जो ठगों के सरदार थे जिनको ये कॉंग्रेसी नारे देकर कहते थे कि भुपेस है तो भरोसा है उस भरोसे पर 36 गड़ की जनता ने उनको आंका है तो 36 गड़ की जनता ने पाया है कि भुपेस है तो भरोसा नहीं है भुपेस है तो सिर्फ इस चीज का भरोसा है कि वो ठगों का सरदार है वो माफियों का सरदार है वो अवेद खनन करने वाले रिद चोरों का कोईला चोरों का सरदार है वो अवैद उगाही करने वालों का सरदार है तो इसलिए एक कॉंगर्सी नारा देते थे कि भूपेस है तो भरोसा है कि हम 36 गड़ की जनता के जिम में डकेटी डाल रहे हैं इसलिए हम सनरक्षी थें क्योंकि भूपेस है तो भरोसा है हम कोईले की खुले आम चोरी कर रहे है कोईले में लेवी वसूल रहे है क्यों क्योंकि भूपेस है तो भरोसा है हम महिलाओं पर अत्याचार करने के लिए यहां के गुंडों को खुले आम हमने छोड़ दिया था क्योंकि भूपेस है तो भरोसा है युआओं को इतना जोड़दार तरीके से इन्होंने ठगा है मूर्ख बनाया है चला है कि इन्होंने अपने जन गोसनपत्र में 2018 के वादा किया था जन गोसनपत्र में की 10 लाख नौजवानों को बेरुजगारी भत्ता देंगे अधिक से अधिक नौजवानों को रोजगार देंगे मगर साड़े चार साल तक के भूपेज बगेल की सरकार ने उन युआओं को घुमाया था ना एक भी युआओं को बेरुजगारी भत्ता मासिक 25 सो रुपे नोने कहा था वो नहीं दिया दिया भी तो साड़े चार वर्सों के बाद हमारे भारती जनता युआ मूर्चा के बड़े आंदोलन के बाद उस सरकार को मजबूर हमने किया था कि युआओं के परती ध्यान दे युआओं से जो वादा किया था उसे पूरा करे मगर उन्होंने किया तो और दस लाख नौजवानों की बात की थी उन्होंने सिर्फ दिया सप्तर हजार नौजवानों को उसमें भी चैनित करके जो YUA कांगरेस के जो कारे करता थे उनको ही विरुझगारी भात्ता दिया सरकारी खजाने में भी अगर लूट डकैट समुहिक डकैटी इन्हों ने की इसलिए क्योंकि भूपेस है तो भरोसा था और उसी भरोसे पर छलावा 36 गड़ की जनता ने पाया इसलिए 2023 में भारती जनता पार्टी को चुना और अब तो कॉंगरेस के किसी भी वेक्ति पर भार भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं ने हमला इस प्रकार से बोला है और भारती जनता पार्टी के कारिकरताओं ने च्छतिस गड़ की जनता का विश्वास हासिल किया है इसलिए सरकार आज बनी है और यह विश्वास कायम रहेगा क्योंकि च्छतिस गड़ की जनता को भ मरें सी सरकार थी उस समय भी यही स्तिती पर स्तिती और हालाँ छठी गड़ की जंता ने देखा था मगर 15 वर्ष के कारेकाल को छठी गड़ की जंताने भी देखा है आज चाहे कोरिया से लेकर कॉंटा तक के सुकमा से लेकर अमभीकापूर तक के अगर सडकों का विकास इंस् 36 की जनता ने सोचा कि एक बार बदल के देखी कि कॉंगरेस क्या करती है मगर इन 5 वर्सों में कॉंगरेस की सरकार को भी इन्हों ने देखा है कि ये भरष्टा चार के अलावा कुछ कर नहीं सकते इसलिए भारती जनता पार्टी है तो भरोसा है और नी संदे इसी भरोसे के दम पर 36 की जनता की आवाज के दम पर मैं कहना चाहता हूँ कि इस लोकसभा के चुनाओ में 11 की 11 लोकसभा सीटे जीत कर मोदी जी के सपनों को साकार करेंगे और हम भारती जनता पार्टी जो कारेकरता अब की बार 400 पार का जो नारा लगा रहे हैं बिलकुल उस नारे को पूरा करने की संकल के साथ आगे बढ़र है और कल जो चुनाओ है उसमें भी 36 गड़ की जनता नी संदे भारती जनता पार्टी के हर एक प्रत्यासी को चुनेगी क्योंकि उनका विस्वास कमल के फूल पर है उनका विस्वास मोदी जी के कारियों पर है उनका विस्वास भारती जनता पार्टी के हर एक नीती पर है जो भारती जनता पार्टी क नाम पर ही है इसलिए 11 की 11 लोग सभवी सीट हम 36 गड़ की जीतेंगे और 400 पार का आंकड़ा 400 पार का जो नारा हम लगा रहे हैं उसे नी संदे पूरा करेंगे और इश्वर प्रभु श्री राम चंदर जी का असिरवाद भी है कमल फूल पर विस्वाद भी 36 गड़ समय भारत हो जाते हैं तो उन्हें किस सरीके से अपील करेंगे देखिये मैं संपूर 36 गड़ के कोने कोने में बसे हुए उन जीवाओं से अनुरोध करता हूँ उन महिलाओं से अपील करता हूँ उन तमाम पूर्सों से बुजुरुगों से निवेदन करता हूँ मैं कि लोक तंदर का महा पर वो पांच साल में सिर्फ एक बार आता है और आप ही वो अधिकरित वेक्ति हैं जो लोक तंदर के महा पर वो में हिस्सा ले सकते हैं आप चुन सकते हैं कि आपके मन पसंद पार्टी की सरकार इसमें बने आप चुन सकते हैं कि आपका मन पसंद कैंडिडेट इस चु विधाता हैं, 36 गड़ के भाग के विधाता हैं, तो मेरी अपील आप सभी युआओं से हैं, महिलाओं से हैं, पुर्सों से, बुजुर्गों से हाथ जोड़ का करबद निवेदन भी करता हूँ, कि आज मोदी जी के सपने को साकार करे, आज आज आप देख रहे हैं, चाहे य विष्व मा भारती का गुणगान कर रहा हैं, सिर्फ किसलिए आपके एक वोट के वज़े से, आपके एक वोट ने मोदी जी को इतनी शक्ती दी है, भारती जनता पार्टी को इतनी शक्ती दी है, इतनी ताकत दी है, कि पूरे विष्व में आज भारत का डंका बज़ रहा ह और आज आप कल होने वाले मतदान में आप मताधिकार का प्रयोग कीजिए मोदी जी के कमल के निसान को चुनिए केंडिड कौन है आपको फर्क नहीं पढ़ना चाहिए आप सिर्फ कमल फूल जहां पर बटन हो उसे दबाईए यही निवेदन करता हूँ कि मैं मोदी जी के सपने को साकार करने में सबसे महत्पूर्ण भूमी का आप जनता जनारधन की है और आपके माध्यां से ही चार सो पार का आगड़ा पार होगा और मैं दावा करता हूँ विस्वास दिलाता हूँ कि यह भारत पुना विस्वगुरू बनेगा और एक दिन पूरी इस दुनिया में राज करेगा क्योंकि भारत अब सूपर पावर बनने की ओर है क्योंकि मोदी है तो मुमकिन है तो यह थी हमारे साथ भारती अजनता पार्टी के यूथ आइकॉन कहे जाने वाले शक्स आमित साहुजी जिन्नोंने बताया कि किस तरीके से जो है देख सकते हैं भारती अजनता पार्टी की रीती नीती से जनता काफी जादा प्रभावित होती नजर आ रही है और उनका ये भी कहना है कि 11 की 11 सीटे जो है इस लोक सभा चुनाव में भारतिय जंता पार्टी छटर्जगर से लेकर जा रही है और 400 पार का नारा जो लगातार दिया जा रहा है वो भी यहाँ पर संभव होता नजर आने वाला है देखने वाली बात ये है कि 4 जून को जब निशकर्ष निकल कर आते हैं तो पूरी देश की जंता किसे अपना नेता चुनती है कैमरा में नरेश राओ के साथ करिश्मा सोनी साधना प्लस न्यूस तो मदकर्दीश चुछ दिसकर्ड का खास बुलोटिन देख रहेते आप और उस बुलोटिन में हमारे साथ वस्त नहीं नमस्कार दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बंती भू कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल में बात खाना पिना खाना नहीं है में बात है खाया पिया लगना और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो आपकी सेहत बनेगी कैसे